HELLO STUDENTS, next हम देखेंगे Exercise 6.3 के लिए क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है। How many 3 digit number बनाना है आपको, ठीक है। पहले मैं मल्टीप्लिकेशन समझाऊंगा आपको। इवन नंबर होना चाहिए। अब देखो इवन नंबर के लिए यहाँ पर कितने नंबर्स हो सकते हैं इनमें चूज, या तो 2 हो सकता है या 4 हो सकता है या 6 हो सकता है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ वेज कितने हो गए, 3 हो गए। अब इसके जस्ट नेक्स्ट वाला जो वेज है यहाँ पर नो डिजिट रिपीट बोल रहा है, तो देखो टोटल है ये 3 और ये 3 6 डिजिट्स है ना। 6 में से अगर एक यहाँ आ गया तो यहाँ पर, अ, जो नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं वो 5 हो सकते हैं। अगर 5 में से एक यहाँ आ गया तो यहाँ नंबर ऑफ वेज कितने हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं। 4 5 ज़ा 20, 23 ज़ा 60। तो आपके पास जो required number of 3 digit even number आएंगे ना, वो पता है कितने आ जाएंगे, 4 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 3, 4 5 ज़ा 20 एंड इट इज 60 हो गए आपके पास वेज। अब मैं आपको इसको परम्यूटेशन समझाता हूँ। देखो इस 3 को तो भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, इन दोनों प्लेसेस की बात कर लेते हैं ना। For, uh, tens place and hundreds place, यहां पर जो हम, अ, परम्यूटेशन निकालेंगे, रिक्वायर्ड नंबर जो आएंगे वो क्या आएगा परम्यूटेशन में। अब आपको इन दोनों की जगह चूज करना है, ठीक है सर। एक नंबर तो यहाँ आ चुका होगा, तो आपके पास एक्चुअल में 6 नंबर में से बचे कितने, 5 नंबर्स बचे, ठीक है सर, बचे 5 नंबर। अब ये भी कंफर्म है सर यहाँ पे एक इवन नंबर आया होगा, तो इवन में से इन तीनों में से कोई एक आ गया होगा, इन तीनों में से कोई एक आ गया होगा। और मुझे यहाँ पर नंबर कितने चूज करने हैं, आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी। तो पहले परम्यूटेशन निकालो इस तरीके से, 5 factorial divide by 5 minus 2 3 factorial, 5 multiply 4 multiply 3 factorial divide by 3 factorial, cancel out 20। अब वही बाय मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल हम चूज करेंगे, क्या कह सकते हैं हम, 20 मल्टीप्लाई कितना आ गया, कहाँ गया भाई, 3, या वंस प्लेस के लिए कितने नंबर हो सकते हैं यहाँ पे चूज, 3 हो सकते हैं। कितना हो गया, 60 हो गया आपके पास। सेम आंसर आ रहा है, कैसे भी समझ लो आप दोनों मेथड से। ये Exercise 6.1 वाला मेथड और ये भी 6.3 के लिए मेथड है।